Hello dear students, welcome back to Organize Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें हम discuss करेंगे गतिविधी पत्रक नमबर 57, 4 class 6 to 8 6 to 8 के सभी बच्चो को ये गतिविधी पत्रक जो है अपनी maths की copy में करना है बच्चो आप इसको अपनी maths की copy में करेंगे और ये जो गतिविधी पत्रक है ये आपके लिए 29th of March 2022 के लिए schedule की गई है आज की जो वक्षीट है बच्चो उसमें भिन्नों की गुणा जो है कैसे की जाती है वो आप यहाँ पर सीखने वाले हो वक्षी शुकरने से पहले प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन को भी प्रस कर लो ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए तो देखे क्या दिया गया है बिन्नों की गुणा कैसे की चात है बिन्न को भिन्से करना हो गुणा मजे मजे में तू कर जा तो यानि मजे मजे में गुणा करने सीखेंगे और बहुत ही आसान है बच्चों भिन्नों को गुणा करना बिन्नों को गुणा करने के लिए अंश को अंश से और हर को हर से गुणा करते हैं ठीक है तो भिन्नों पांच और गुणा एक बटे तीन, तो दो गुणा में एक क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, और पांच गुणा में तीन क्या हो जाएगा, बच्चों, पांच तीए पंद्रे हो जाएगा, तो उत्तर कितना आ गया, उत्तर हमारा दो बटे पंद्रे आ जाएगा, उसके 7, 35 हो गया, आप 7, 7 कोपे में करते रहें, और उसके बाद हम 2 को 3 से गुणा करेंगे, तो कितना हो गया, 2 को 3 से गुणा किया, तो 6 हो गया, कितना जाएगा, 6 आजाएगा, तो यहाँ पर हमारा अंसर कितना जाएगा, 35 बटे 6 जो है, हमारा उत्तर हो जाएगा, उसके बाद, अगला भी बहुत ही आसान है, 11 को 2 से गुणा करोगे, तो बच्चो कितना आजाएगा, 11 गुणा में 2, और बटे में कितना आजाएगा, 5 गुणा में 3, तो 11 गुणा कितना हो गया, 22, और 5 तिये कितना हो गया, 15, ऐसे भी आप कर सकते हो, तो ये आपका दूसरे का उत्तर हो जाएगा, तीसरा भी बच्चो बहुत ही आसान है, 1 को 1 से गुणा करोगे, कितना आता है, सभी बच्चे जानते हैं, और 4 को अगर 10 से गुणा करोगे, तो कितना आता है, तो 1 को 1 से गुणा किया, हमने 1 आया, 4 को 10 से गुणा किया, हमने कितना आया, बच्चो, 4 को 10 से गु क्या करते हैं भिन्नों की गुणा जो है वो हम करते हैं अब हम करेंगे भिन्नों की भाग तो भाग देखें भाग कैसे करेंगे तो देखें भिन्नों का भाग तो दो भिन्नों को करना हो भाग दाए भिन्न को पलटना आप भाग का चिने तब हो जाएगा गुणा फिर गुण हमारे दाई तरफ भिन है उसको हम पलट लेंगे फिर वो क्या हो जाएगा उसका चिने जो भाग का है वो बदल जाएगा फिर हम उनको जैसे हमने अभी उपर किया तो आसानी से उसको गुणा कर सकते हैं जैसे देखे एक बटे पांच भाग में साथ बटे तीन है तो हम क्या क कर दिया हमने तीन आ गया पांच गुणा में साथ कितना हो गया पांच सत्य पैतिस तो तीन बटे पैतिस जो है हमारा यहां से उत्तर हो जाएगा अब इसी तरह से हमें इनको भी जो है यहां पे सौल करना है तो हम कैसे करेंगे जैसे हमने उपर किया वैसे ही बिलकुल सेम ये देखे 12 बटे 5 हम क्या करेंगे गुणा लगाएंगे 1 बटे 3 है तो हम इसको पलट देंगे 3 बटा 1 तो ये हमारा कितना आ जाएगा 12 तिये 36 और बटे में 5 ये उत्तर आ गया इसी तरह next हम करेंगे 6 बटे 13 और भाग में है गुणा में करेंगे लेकिन 2 बटे 5 है तो 5 बटे 2 करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 6 पंजे 30 हो जाएगा और 13 दूनी 26 हो जाएगा 30 बटे 26 जो है हमारा अंसर हो जाएगा ठीक है आप चाहो तो इसको और शौट भी कर सकते हो काटके ठीक है नहीं तो आप इतना ही रखें इसको 30 बटे 26 उसके बाद 8 बटे 5 है गुणा में 5 बटे 9 है तो 9 बटे 5 हो जाएगा पलट देंगे ठीक है बच्चो उसके बाद देखे 8 को 9 से गुणा करोगे 8 को 9 से गुणा करोगे तो कितना हो जाता है बच्चो 72 यानि 72 हो जाएगा और 5 को 5 से गुणा करोगे तो ये 25 हो जाएगा तो 72 बटे 25 जो है ये हमारा यहां से आंसर आ जाएगा तो बहुती easy बच्वाज की worksheet है तो आप ये सारे questions अपनी copy में करोगे इनको solve करोगे अच्छे से ठीक है और इनको ही practice करोगे जादा से जादा जो है इनकी आप जितनी जादा practice करोगे उतना ही अच्छे से आपको ये concept clear हो जाएगा तो ये थी आपकी आज की worksheet I hope सभी बच्चों को ये clear है कोई भी doubt है तो आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जुरूर से प्यारे बच्चों like कर दीचे share कर दीचे और channel को subscribe कर लीचे so thanks for watching मिलते हैं next वीडियो में next worksheet के साथ take care have a nice day